जय हिंद दोस्तों, welcome to my study channel A one classes the way of success. यहाँ दोस्तों आज का टॉपिक हमारा भूकंप है। भूकंप से रिलेटेड इस वीडियो में लोग महत्वपूर्ण प्रश्नों को पढ़ने वाले हैं, थ्योरेटिकल प्लस ऑप्शनल। यहाँ दोस्तों मैं एक क्विज भी कराऊंगा इस वीडियो में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर पहली बार चैनल पर आए हैं तो लाइक कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को। तो पहला क्वेश्चन है दोस्तों, भूकंप होता क्या है? सबसे पहले मैं बात करता हूँ भूकंप की। तो भूकंप होता क्या है? तो भूकंप होता क्या है दोस्तों, भूपटल में पृथ्वी की आंतरिक और बाह्य शक्तियों के प्रभाव के कारण उत्पन्न भूकंप क्या कहलाता है? Earthquake कहलाता है। यानी कि भूपटल में पृथ्वी की आंतरिक और बाह्य शक्तियों के कारण जो उत्पन्न कंपन होता है, ठीक है दोस्तों, जो कंपन उत्पन्न होता है वही हमारा क्या कहलाता है? भूकंप कहलाता है। ठीक है, अगला प्रश्न है आपका, उन्नीस सौ सड़सठ को कोयना एवं लातूर भूकंप किस क्षेत्र में है? तो ये दोस्तों दक्षिण के पठार में। कहाँ पर है? दक्षिण के पठार में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख देख लेते हैं दोस्तों। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अंतःसागरीय भूकंपों द्वारा उत्पन्न समुद्री लहरों को क्या कहा जाता है? तो क्या कहा जाता है दोस्तों? तो सुनामी कहा जाता है। यानी अंतःसागरीय भूकंपों द्वारा उत्पन्न समुद्री लहरों को क्या कहा जाता है? सुनामी कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है, एक विशाल भूकंप आने के बाद, एक विशाल भूकंप आने के बाद पृथ्वी काफ़ी समय तक स्थिर न होने पर हल्के झटके क्या कहलाते हैं? तो ये कहलाते हैं दोस्तों आफ्टर शॉक। क्या कहलाता है? After shock. किस इटालियन वैज्ञानिक ने भूकंप मापक का विकास किया था? तो ये किया था मर्केली ने। किसने? मर्केली ने। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, कौन सी भूकंप कौन सी भूकंपीय तरंगें कौन सी भूकंपीय तरंगें सबसे अधिक क्षति पहुंचाती है? तो ये दीर्घ पृष्ठीय जो तर, भूकंपीय तरंगें होते हैं सबसे अधिक पृष्ठ क्षति हमें पहुंचाती हैं। नेक्स्ट है, क्रोड के माध्यम से होकर जाने वाली तरंगें भूकंपीय झटके के अनुभव करने के कितने मिनट बाद पहुंचती हैं? तो ये 21 मिनट के बाद पहुंचती हैं। और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, कितने मिनट के बाद? 21 मिनट के बाद। ठीक है, नेक्स्ट है, गहरा गहरा भूकंप में भूकंप मल की स्थिति धरातल से कितनी होती है? तो ये होती है दोस्तों ढाई सौ से सात सौ किलोमीटर। कितनी होती है? ढाई सौ से सात सौ किलोमीटर। नेक्स्ट है, जिस स्थान पर भूकंप की उत्पत्ति होती है उसे क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं भूकंप मूल। क्या कहते हैं उसे? भूकंप मूल कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है, द्वितीयक लहरों को क्या कहते हैं? तो द्वितीयक लहर को क्या कहते हैं? यानी एस वेव, इसको क्या कहते हैं? तो ये अनुप्रस्थ वेव्स होती है। कैसी? अनुप्रस्थ तरंगें होती हैं। नेक्स्ट है, धरातल पर जहां प्रथम भूकंप का अनुभव किया जाता है उस स्थान को क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं दोस्तों भूकंप अधिकेंद्र। यानी धरातल पर जहां सबसे पहले भूकंप का अनुभव किया जाता है, ठीक है, उसे क्या कहते हैं दोस्तों? भूकंप अधिकेंद्र। नेक्स्ट है, धरातली भूकंप में तरंगें किसके आकार की होती है? तो ये दोस्तों होती है एल के आकार की। किसके आकार की? एल के आकार की। ठीक है, अगला प्रश्न है आपका, धरातली लहरों को क्या कहते हैं? तो धरातली लहरों को क्या कहते हैं? तो ये लंबी लहरें कहा जाता है। नेक्स्ट है, पी तरंगे भूकंप झटके के कितने मिनट बाद पहुंचती? तो ये ग्यारह पॉइंट आठ मिनट, यानी ग्यारह मिनट आठ सेकंड के बाद पहुंचती है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है आपका पुनश्चलन का सिद्धांत किससे प्रतिपादित किया था? तो ये रीड ने किया था। किसने? रीड ने। नेक्स्ट है पुनश्चलन का सिद्धांत किससे संबंधित है? तो ये भूकंप से संबंधित है। किससे संबंधित है दोस्तों? तो ये आपका संबंधित है भूकंप से। ठीक है, अगला प्रश्न है आपका, पृथ्वी की आंतरिक संरचना की जानकारी प्राप्त करने का मुख्य स्रोत क्या है? तो यह भूकंप विज्ञान, यानी पृथ्वी की आंतरिक संरचना की जानकारी प्राप्त करने का मुख्य स्रोत क्या है? भूकंप विज्ञान। यानी भूकंप विज्ञान के जरिए दोस्तों पृथ्वी के नीचे क्या-क्या आंतरिक संरचनाएँ जो जो घटित हो रही हैं वो सभी हम भूकंप विज्ञान के माध्यम से जान सकते हैं। पृथ्वी के भीतर चट्टानों के टूटे भाग, टूटे चट्टानों के सटे भाग ऊपर नीचे सरकना क्या कहलाता है? तो यह कहलाता है भ्रंशन। क्या कहलाता है भैया? भ्रंशन कहलाता है। ठीक है, नेक्स्ट है प्रशांत महासागर के अड़सठ परसेंट भूकंप क्षेत्र को क्या कहा जाता है? तो ये अग्निवलय कहा जाता है। प्रशांत सागर के 68% भूकंप क्षेत्र को क्या कहा जाता है? अग्निवलय कहा जाता है। नेक्स्ट है प्राथमिक तरंगों की गति कितनी होती है? तो दोस्तों प्राथमिक तरंगों की गति होती है दोस्तों आठ किलोमीटर। कितनी होती है? आठ किलोमीटर। अगला प्रश्न है प्राथमिक तरंगों को अन्य किस नाम से जानते हैं? तो ये अनुदैर्ध्य तरंग के नाम से प्राथमिक तरंगों को जाना जाता है। भूकंप आने का प्राकृतिक कारण कौन सा है दोस्तों? तो ये है ज्वालामुखी विस्फोट। भूकंप आने का प्राकृतिक कारण क्या है? ज्वालामुखी विस्फोट। दोस्तों अगर आप ज्वालामुखी विस्फोट और ज्वालामुखी संबंधित हमारा वीडियो नहीं देखे हैं तो मैंने डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दिया है, आप ज्वालामुखी वाला वीडियो जाकर आप वॉच कर लीजिए, जिससे आपको सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। नेक्स्ट है भूकंप आने का मानवीय कारण कौन सा है? तो ये है दोस्तों खनन विस्फोट। क्या है? खनन विस्फोट। नेक्स्ट है भूकंप उत्पत्ति केंद्र के ठीक ऊपर धरातल पर स्थित स्थान क्या कहलाता है? तो यह भूकंप अधिकेंद्र कहलाता है। यानी भूकंप उत्पत्ति केंद्र के ठीक ऊपर धरातल पर स्थित स्थान क्या कहलाता है? तो यह कहलाता है भूकंप अधिकेंद्र कहलाता है। ठीक है, अगला प्रश्न है भूकंप का अध्ययन विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है? तो यह सिस्मोलॉजी के अंतर्गत किया जाता है। नेक्स्ट है भूकंप की कौन सी घटना धरातल पर घटित नहीं होती बल्कि जल में होती? तो ये होती है दोस्तों सुनामी। कौन सी है? सुनामी। ठीक है, अगला प्रश्न है भूकंप की तरंगों को अंकित करने वाले यंत्र को क्या कहते हैं? तो ये कहते हैं दोस्तों इसको सिस्मोग्राफ। क्या कहा जाता है? सिस्मोग्राफ कहा जाता है इसको। ठीक है, नेक्स्ट है भूकंप की दृष्टि से सबसे खतरनाक सागर कौन सा है? दोस्तों अगर भूकंप की दृष्टि की बात करें तो भूकंप की दृष्टि से सबसे ज़्यादा खतरनाक सागर आपका क्या है दोस्तों? तो दोस्तों सबसे ज़्यादा खतरनाक सागर है आपका प्रशांत महासागर। क्या है? प्रशांत महासागर। नेक्स्ट है भूकंप में तेज गति से आने वाली, भूकंप में तेज गति से आने वाली तरंगों का औसत वेग कितना होता है? तो भूकंप में तेज गति से दोस्तों आने वाली तरंगों का औसत वेग कितना होता है? तो ये दोस्तों होता है आठ मीटर पर सेकेंड। कितना होता है? आठ मीटर पर सेकेंड। ठीक है, आगे देखते हैं भूकंप मापी यंत्र के अनुसार एक वर्ष में सामान्यतः कितने भूकंप आते हैं? तो एक वर्ष में सामान्यतः कितने भूकंप आते हैं दोस्तों? तो ये आते हैं लगभग आठ हज़ार से दस हज़ार तक भूकंप आते हैं एक वर्ष में सामान्यतः। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं भूगर्भ में जिस स्थान पर भूगर्भ में जिस स्थान पर भूकंपीय तरंगों की उत्पत्ति होती है उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं भूकंप केंद्र। जहाँ पर दोस्तों भूकंपीय तरंगों की उत्पत्ति होती है उसे क्या कहते हैं? भूकंप केंद्र कहते हैं। नेक्स्ट है, मर्केली स्केल के अंतर्गत भूकंप तीव्रता को कितनी श्रेणियों में बांटा गया है? तो इसे बारह श्रेणियों में बांटा गया है, ठीक है। अगला प्रश्न है, रिएक्टर पैमाने के अतिरिक्त अन्य अन्य किस पैमाने पर भूकंप की तीव्रता मापी जाती है? तो ये मर्केली पैमाने पर भूकंप की तीव्रता मापी जाती है। नेक्स्ट है, रिएक्टर स्केल द्वारा कितनी भूकंप तीव्रता को प्रकट किया जाता है? तो ये जीरो से नाइन, ठीक है, रिएक्टर स्केल द्वारा जीरो से नाइन तक की भूकंप तीव्रता को प्रकट किया जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न है आपका, रिएक्टर स्केल रिएक्टर स्केल पर कब तीव्रता का अर्थ अधिक शक्तिशाली भूकंप होता है? सिक्स पॉइंट टू, ठीक है। अगर दोस्तों रिएक्टर स्केल पर सिक्स पॉइंट टू है तो आप समझ जाइए कि जो हमारा भूकंप है वो शक्तिशाली है। नेक्स्ट है, विश्व के सबसे अधिक भूकंप किस पेटी में आते हैं? तो ये परिप्रशांत महासागरीय पेटी में आते हैं। कहाँ पर आते हैं? परिप्रशांत महासागरीय पेटी में, ठीक है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट है आपका, संरचनात्मक या अंश मूलक भूकंप किसे कहते हैं? तो किसे कहते हैं? तो विवर्तनिक भूकंप को कहते हैं। किसको? विवर्तनिक भूकंप को कहते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है आपका, अगला प्रश्न देखते हैं क्या है कि समान बर्बादी वाले स्थानों को मिलाने वाली, समान बर्बादी वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा क्या कहलाती थी? यह कहलाती है सह भूकंप रेखा। क्या कहलाती है? सह भूकंप रेखा। नेक्स्ट है, सर्वाधिक भूकंप वाला क्षेत्र कौन सा है दोस्तों? तो सर्वाधिक भूकंप वाला क्षेत्र है आपका हिमालयी भूकंप क्षेत्र। क्या है? हिमालयी भूकंप क्षेत्र, ठीक है। अगला प्रश्न है, सागर तली के नीचे रिएक्टर नामक मापक पर कितने परिमाण वाले भूकंपों को सुनामी जनक भूकंप कहते हैं? तो जीरो सेवन से लेकर सेवन पॉइंट फाइव तक के जन भूकंप को क्या कहते हैं? सुनामी जनक भूकंप कहते हैं। नेक्स्ट है, सामान्य भूकंप में भूकंप मूल की स्थिति धरातल से कितनी गहराई तक होती है? तो ये कितनी हो सकती है दोस्तों? जीरो से पचास किलोमीटर तक धरातल से गहराई हो सकती है। अगला प्रश्न है आपका, सिस्मोग्राफ किसे मापने के लिए प्रयोग किया जाता है? तो ये भूकंपीय तरंगों को मापने के लिए सिस्मोग्राफ का यूज हम लोग करते हैं, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट है, सीई रेक्टर ने रिएक्टर स्केल का विकास कब किया था? तो ये 1935 में सीई रेक्टर ने रिएक्टर स्केल का विकास किया था। सुनामी का मुख्य कारण क्या है दोस्तों? तो भूकंप। सुनामी का मुख्य कारण क्या है? भूकंप। सुनामी किस भाषा का शब्द है? तो ये दोस्तों जापानी भाषा का शब्द है सुनामी। नेक्स्ट है, हिमालय के दक्षिण में सिंधु, गंगा और ब्रह्मपुत्र नदियों का मैदान कौन कौन, कौन सा भूकंप क्षेत्र है? तो ये दोस्तों उत्तरी मैदान का। किसका? उत्तरी मैदान का, ठीक है। अब दोस्तों इस वीडियो से संबंधित हम लोग क्विज, एक क्विज टेस्ट करेंगे। अगर आपके, मैं आपको हर उसके लिए फाइव सेकेंड का टाइम दूंगा, आपको इसका राइट आंसर बताना है, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन हमारा, भूकंप के अध्ययन करने वाले विज्ञान को क्या कहा जाता है? आपके पास ऑप्शन है सिस्मोग्राफी, सिस्मोलॉजी और सिस्मो हाइट और सभी। जल्दी से आप दोस्तों अगर इसका आपको आंसर पता है जल्दी से आप बताइए, आपको फाइव सेकेंड का टाइम है।
ठीक है दोस्तों, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका भूकंप वाले का। तो इसका राइट आंसर बताइए जल्दी से भाई, भूकंप के अध्ययन करने वाले विज्ञान को क्या कहते हैं? तो क्या कहते हैं दोस्तों? इसको कहते हैं सिस्मोलॉजी। ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका, भूकंप उत्पत्ति से पहले कौन सी गैस निकलती है? भूकंप उत्पत्ति से पहले कौन सी गैस निकलती है दोस्तों? आपके पास फाइव सेकेंड का टाइम है, जल्दी से टाइमर चालू हो रहा है आपका, जल्दी से बताइए। जो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका कौन सा? ऑप्शन बी। ठीक है, ऑप्शन बी आपका आपका राइट हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न है, अत्यधिक तीव्रता वाली भूकंप को मापा जाता है, किससे मापते हैं? तो ये मापते हैं दोस्तों किससे? जल्दी बताइए, फाइव सेकेंड आपके पास है। मार्को पोली से। किससे? मार्को पोली से। ऑप्शन बी यहाँ पर आपका राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भूगर्भ में जिस स्थान पर भूकंपीय तरंगों की उत्पत्ति होती है उस स्थान को क्या कहते हैं? तो उसको क्या कहते हैं दोस्तों? भूकंप केंद्र कहते हैं, यानी कि ऑप्शन सी यहाँ पर आपका राइट हो जाता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी तरंगे भूकंपीय तरंगों भूकंपीय तरंगे सर्वाधिक क्षति पहुंचाती हैं? प्राथमिक, द्वितीयक, दीर्घ पृष्ठीय, क्षितिजी। बताइए, फाइव सेकेंड है आपके पास। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दीर्घ पृष्ठीय। ठीक है, ऑप्शन सी यहाँ पर आपका राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, अंतःसागरीय भूकंपों द्वारा उत्पन्न समुद्री लहरों को क्या कहा जाता है? अंतःसागरीय भूकंपों द्वारा उत्पन्न समुद्री लहरों को क्या कहा जाता है दोस्तों? तो क्या कहा जाता है? सुनामी कहा जाता है। क्या ऑप्शन भी यहाँ पर आपका राइट हो जाएगा। जो दोस्तों अंतःसागरीय भूकंपों द्वारा उत्पन्न समुद्री लहरें होती हैं उसको क्या कहते हैं? सुनामी। सुनामी किस भाषा का शब्द है दोस्तों? बताइए जल्दी, अभी अभी मैंने आपको कराया, बताइए जल्दी से। यहाँ पर आपका ऑप्शन भी राइट हो जाएगा, जापानी। कौन सा? जापानी। ठीक है, अगला प्रश्न है, किस देश में भूकंप से उत्पन्न विनाशकारी समुद्री तरंगों को सुनामी कहते हैं? किस देश में कहते हैं दोस्तों? तो ये कहते हैं जापान में, क्योंकि सुनामी दोस्तों आपका शब्द कहाँ से लिया गया है? जापान से लिया गया है। ठीक है, तरल पदार्थों से होकर ना गुजरने ना गुजर सकने वाली भूकंपीय लहर कौन सी है? तो ये कौन सी है दोस्तों? तो ये आपकी एस तरंग। कौन सी? एस तरंग, यानी ऑप्शन सी राइट। नेक्स्ट है, रिएक्टर स्केल का उपयोग करके रिएक्टर स्केल का प्रयोग किसके किसके मापन के लिए किया जाता है? तो इसका राइट आंसर बताइए, वायु में किया जाता है, वायु के वेग में किया जाता है, कि भूकंप की तीव्रता में किया जाता है, कि तरल के घनत्व में किया जाता है? बताइए भैया, तो ये किसमें किया जाता है? भूकंप की तीव्रता मापने में किया जाता है। नेक्स्ट है आपका अगला प्रश्न है, किसी क्षेत्र के उन स्थानों को मिलाने वाली रेखा जहां भूकंप एक साथ अनुभव किया जाता है क्या कहलाता है? किसी क्षेत्र के उन स्थानों को मिलाने वाली रेखा जहां भूकंप एक साथ अनुभव किया जाता है वो क्या कहलाती है? तो दोस्तों आपकी कहलाती है समभूकंप रेखा, यानी कि ऑप्शन यहाँ पर आपका राइट हो जाता है। ठीक है, अगला प्रश्न है, सिस्मोग्राफी किसका विज्ञान है? तो दोस्तों सिस्मोग्राफी किसका विज्ञान है? तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा भूकंप का। किसका? भूकंप का, यानी ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न है, समभूकंप रेखा का आकार प्रायः होता है, कैसा होता है? तो दोस्तों कैसा होता है? नियमित होता है, अनियमित होता है, वृत्ताकार होता है, एक रेखी होता है। तो कैसा होता है दोस्तों? तो ये होता है आपका कैसा? वृत्ताकार, यानी आपका ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न है, अग्निवलय प्रशांत महासागर के उस विशाल क्षेत्र को कहते हैं जहाँ कुल भूकंप का, कुल भूकंप का कितने परसेंट भैया? मैंने अभी ये क्वेश्चन कराया हुआ है आपका ऊपर, सिक्सटी पर एट परसेंट ना, सिक्सटी एट परसेंट, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। नेक्स्ट है, अत्यधिक गहराई में उत्पन्न भूकंप को क्या कहा जाता है? अत्यधिक गहराई में उत्पन्न भूकंप को क्या कहते हैं? तो इसको कहते हैं प्लूटोनिक भूकंप। क्या कहते हैं? प्लूटोनिक भूकंप कहा जाता है। ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। विश्व में सबसे अधिक भूकंप कहाँ आता है? तो दोस्तों विश्व में सबसे अधिक भूकंप कहाँ आता है? आपके पास ऑप्शन है रूस, जापान। जल्दी बताइए कौन सा है? तो ऑप्शन भी यहाँ पर आपका राइट हो जाएगा जापान, ठीक है। विश्व में सबसे ज़्यादा भूकंप कहाँ पर आते हैं दोस्तों? जापान में। नेक्स्ट है, विश्व में सबसे अधिक भूकंप, विश्व में सबसे अधिक भूकंप तरंग आती है तो किस किस तरंग के द्वारा सबसे ज़्यादा भूकंप आता है? तो ये किसके द्वारा? तो ये प्राथमिक तरंगों के द्वारा सबसे ज़्यादा भूकंप आता है, यानी कि ऑप्शन यहाँ पर आपका राइट हो जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न है, भारत में, भारत में सबसे अधिक भूकंप कहाँ आता है? दोस्तों भारत में सबसे अधिक भूकंप आता है हिमालय क्षेत्र में। किस क्षेत्र में? हिमालय क्षेत्र में, यानी कि ऑप्शन यहाँ पर आपका राइट हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, भूकंप उत्पत्ति का सही कारण है क्या है दोस्तों? प्लेट का संतुलित होना, पृथ्वी में दरार होना, नदी पर बड़ा बड़ा बांध होना, यानी कि ऑप्शन डी यहाँ पर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा दोस्तों। सभी चीज़ें इसको फॉलो करती हैं। नेक्स्ट है, पृथ्वी के सतह पर भूकंप के केंद्र के ठीक ऊपर के बिंदु को क्या कहा जाता है? क्या कहा जाता है? तो ये दोस्तों कहा जाता है उत्केंद्र, यानी कि यहाँ पर आपका ऑप्शन सी राइट हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। दोस्तों अगर आपको मेरी ऐसी वीडियो चाहिए तो आप हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करिएगा, कमेंट सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए मिलेंगे अपने नेक्स्ट टॉपिक के बाद, नेक्स्ट टॉपिक में, ठीक है। इस टॉपिक का जितना भी सिलेबस था मैंने कंप्लीट करा दिया है आपको। अगला टॉपिक हमारा आपको मिलेगा पर्वत से रिलेटेड, जो है मैदान स्थलाकृतियों से रिलेटेड है। इसमें उस वीडियो हम लोग पढ़ेंगे पर्वत से रिलेटेड सभी चीज़ें। तो चलिए मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आ गई है तो लाइक ठोक दीजिएगा एक, ठीक है। धन्यवाद।